हलो फ्रेंट्स जी हां दोस्तों मैं विभलव गुमार एक वार फिर से विभलव वर्लाइन क्लाश में श्वालत है दोस्तों दोस्तों मेरा वर्लाइन क्लास दिख सुरू होने जा रहा है और सुरू भी हो चुका है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका जून 2020 के UGC NET के एक्जाम में आपका रिजल्ड हो तो एक बार जरूर हुआ लाइन क्लास से चुरू है दोस्तों आज हम फर्स्ट पेपर की चर्चा करेंगे UGC NET का फर्स्ट पेपर अपने आप में दोस्तों बहुत ही महत्वर्व है जैसा कि मैंने बताया था कि हिंदी शाहित में दस यूनिट है उसी तरह दोस्तों फर्स्ट पेपर में भी दस यूनिट है New syllabus के अरुसार फर्स्ट पेपर में कुछ टॉपिक mathematics के भी लगे हुए है अर्धात गनित के कुछ सवाल पूछे जाते हैं तो आज उसी फर्स्ट पेपर की हम तरफ्रा चा टरे हैं और देखेंगे कि फर्स्ट पेपर में किस तरह के सवाल पूछे जाते है जैसा कि आपको पता होगा कि फर्स्ट पेपर में 55 questions पूछे जाते हैं हर question two marks का होता है अर्थात कुल हंग्रेट मार्च का इत्राम होता है और इसमें कुल पेपर में टेन यूनीट है खिलेवस में उनी में से एक यूनीट में दोस्तों मैथ का टॉपिक लगा हुआ है आज हम मैथ का पहले टॉपिक नंबर सिस्टम की जाचा करें दोस्तों जिनका मैथ कमजूर है या जिसको मैथ समझने में बहुत समस्या होती है खास कर कि जो हिंदी साहित के जातर होते है उसका मैथ पर बकर बहुत कम होता है लेकिन मेरा दावा है कि अगर आपने अपने जीवन का पांच से दस मिनट दे दिया तो मैथ का शावाल कैसा भी हो आपसे चलू बनेगा बसरते के आप में सीखने की लगग दोस्तों नमबर सिस्टम में हम लोग कुछ टेकनीक को जाने कि आखिर किस तरह से आसानी से सवाल को बनाया जा सके उस टेकनीक में हम समझने का प्रियास करेंगे कि आखिर समसंख्या क्या होता है जिसे इवेंट नमबर भी कहते हैं तो कुछ छोटे-छोटे से हम लोग मतलब जोड घटा और पलश मैनस से सुष्णू करके आगे तक हम बढ़ेंगे और उनको पूरे को आप समझ करें जिससे प्राया पूछता है सिंपल हम समझेंगे कि इवेन नंबर क्या होता है इवेन नंबर जिसे समसंख्या कहते हैं दोस्तों समसंख्या सिंपल समझ जाएगा कि ऐसी संख्या को समसंख्या कहते हैं जो दो से पुर्णता है विभाजिता है सिंपल है जो संख्या संख्या दो से विभाजिता है सिंपल है जो संख्या दो से बिभाजित हो उसे ही event नमबर कहते हैं जैसे 2, 4, 6, 8, 10... जो संख्या दो से बिभाजित हो उसे ही हम संख्या कहते हैं इसी तरह से odd number तिंदी में कहते हैं 20 संख्या दोस्तो जो प्राकित संख्या दो से विभाजित ना हो उसे विसम संख्या कहते है सिंपल में जो संख्या दो से विभाजित नो हो उसे विसम संख्या कहते है जैसे दो से विभाजित ना हो उसे विशम संख्या कहते है जैसे तीन हो गया, पांच हो गया, साथ हो गया, नो हो गया, ग्यारे हो गया, तीरे हो गया, पंदरे हो गया, सदरे मतलब वैश संख्या जो दो से विभाजित ना हो अभी तक हमने दो चीज बढ़ा पहला बताया श्रम संक्या कि इभेन नम्मर की जो दो से विभाजित हो वह संक्या है और जो दो से विभाजित ना हो वह विभाजित संक्या है तीसरा आता है दोस्तों जहां पर प्राय हिंदी शाहित के छातर फस जाते हैं जब पुछा जाता है और भाजी संक्या प्राय लेटर स्रीज नंबर स्रीज में आपने देखा होगा कि प्राय नंबर स्रीज में कभी कभी वह और नंबर बिशम संख्या का स्रीज दे देता है और कभी कभी प्राय नंबर अर्थात और आज संख्या का स्रीज दे देता है जहां से आप फ़स जाते हैं जैसे इस स्रीज में अगर देखा जाएं तीन, पांच, साथ, नो एक ग्यार है अगला पूछे तो आप तेरे लगाते हैं और इसके बाद अगला पूछे तो आप पंद्रे लगाते हैं लेकिन इसी में दोस्तों अगर आप हाज संख्या पूछ ले प्राइम नंगर पूछ ले तो आंसर बदल जाएगा जैसे कि आपको तीन दे दिया पांच दे दिया, शाथ दिया और ग्यारह दिया, तेरह दिया और पूछा कि अगला संख्या क्या होगा अगर ये प्राइम नंबर पर सवाल पूचा है तो प्राइम नंबर पर अगर सवाल पूचा है तो यहां पंद्रह नहीं होगा यहां पर सद्रह होगा तो इवेन नंबर और नंबर प्राइम नंबर को भी समझना बहुत ही चलूरी होता है तो आज उसी को हम समझाने का प्रियास करेंगे दोस्तों अभी हमने समसंख्या और विसमसंख्या को जाना तीसरा जो हमारा होता है वे होता है और हाज संख्या और हाज संख्या जिसे इंग्लिस में हम प्राइम नंबर कहते हैं बहुत महतपुर्ण होता है दोस्तों, आखिर अधिन प्राकिरतिक संख्या, जिसके दो ही भाजय हो, आनि या तो खुद से बिभाजित हो, या फिर एक से बिभाजित हो, वह प्राइम नमबर होता है. फिर से समझें, या तो खुद से विभाजित है, या एक से विभाजित होगा, या एक से विभाजित होगा, पांच का भी वही हाल है, साथ, यहाँ पे नौ देते दोस्तों, तो नौ प्राइम नमबर नहीं है, ये खुद से नौ से विभाजित ही होता है, एक से भी होता है, ल से भी विभाजित हो जाता है इसलिए यह प्राइम नंबर नहीं है यह आपको और नंबर है वि होगा फिर 13 होगा फिर 15 नहीं होगा सत्रह होगा फिर 20 होगा क्योंकि यह साथ से तीन से भी विभाजित होता है तो हमारा तैस हो जाए इस तरह से प्राइम नमबर चलता है तो अभी हमने तीन नमबरों की चर्चा की दोस्तों पहला हमने प्राइम पहला हमने इवेल नमबर देखा जो शिंपल था दो से विभाजित होता है दूसरा हमने और नमबर देखा जो दो से विभाजित नहीं होता है और तीसरा हमने प्राइम नमबर देखा जो खुद से और एक से विभाजित होता है अने किसी से विभाजित नहीं होता है दोस्तो नमबर सिस्टम को बनाने के कुछ और भी टेक्मीक है ये सारे टेक्मीक आगे के प्रश्न में आप से बनाये जाएगा और पूछा जाएगा कुछ संख्या के विभाजित होने के नियम भी आज हम बताएंगे दोस्तों अगर आप ओनलाइन क्लास से जूरते हो तो इसी तरह आशान भात हसा में पूरे जो मैत के शवाल पूछे जाते हैं कंप्यूटर के सवाल पूछे जाते हैं रिसर्च के सवाल पूछे जाते हैं टीचिंग अप्टिट्यूट के सवाल पूछे जाते हैं इन्वारामेंट के सवाल पूछे जाते हैं इन सब को आशान भाशा में आपको समझाया जाएगा देशे दोस्तों किसी संख्या के संख्या के विवाजित होने का नियम का नियम हम देखेंगे कि किसी संख्या के विवाजित होने का आखिर रूल क्या है आखिर नियम क्या है पहला हम देखेंगे दो से विवाजित होने का नियम का दिये दोस्तों अगर हम आपको 8529721 दे दिया जाए और हम पूछे कि या दो से विभाज़त है या नहीं है या फिर हम 85296886 दे दे और आपको पूछे कि निम्ने में कौन दोसे विभाज़त है या दोसे विभाज़त नहीं है तो अगर इनको विभाज़त करने के लिए आप बैठ जाएंगे तो आपको काफी समय डगेगा अगर जीवन का 5 से 10 सकिन आप दे देंगे तो आपसे आसानी से बिना कलम उठाए आप कह सकते हैं कि यह संख्या दोसे विभाज़त है या यह संख्या दोसे विभाज़त नहीं है दोस्तो इसके सिंपल नियम है जिस संख्या के इकाई अस्थान पर यह इकाई अस्थान होता है दोस्तो लाश्ट वाला है या तो जीरो हो दो हो चार हो छे हो आथ हो जिस संख्या के इकाई अस्थान पर दो, चार, छे, आठ हो वह संख्या दो से विभाजित होगा हम देख लेते हैं जैसे हमने कह दिया 8529721 लाश्ट में 1 है तो यह दो से विभाजित नहीं होगा और लाश्ट में यहां हमने 6 देखा और यह 6 से विभाजित है जिस संख्या के अंद में, नमबर के अंद में या दो जीरो हो, दो हो, चार हो, Осब किए हो, आठ हो इसह तरह से दोस्तों, हम देखेंगी कि दो के बाद दुसरा हम लेने, पहले इवेट नम्मर लेने दूसरा में, चार से विभाजित होने के लिए है चार से विभाजित होने का नियम कि आखिर हम चार से किसी संख्या को कैसे विभाजित करेंगे दोस्तों जैसे उदारण मैं आपको दे दे 84248924 दोस्तों चार से विभाजित होने का नियम यह है कि जो संख्या का अंतिम दू इकाई और दहाई अंग अगर चार से विभाजित होता है तो वह संख्या चार से विभाजित होगा यदि इकाई और दहाई अंग यदि इकाई ये इकाई है और दहाई अंग से बनी संख्या चार से विभाजित हो तो वह संख्या दो से विभाजित होगा जैसे हम 24 लाश्ट का देख लें 24 चार से विभाजित होता है एक नहीं छेचों 24 विभाजित हो रहा है नकलन ये पुड़ा अंक चार से विभाजित होगा इसी तरह दोस्तों तीसरा है हमारा तीसरा हम लोग देखें में आठ से विभाजित होने का निया कि कोई भी संख्या आठ से विभाजित होता है या नहीं तो मालिया कि कोई संख्या है तो चार छे आठ दो फोर कि यह संख्या आठ से विभाजित है जैसे कि आपने दो से देखा था कि एकाई अंक पर जीरो हो दो हो चार हो छे हो आठ हो तो दो से विभाजित होगा चार से आपने देखा कि दहाई और इकाई अंक से बनी संख्या अदी चार से विभाजित है तो वह संख्या चार से विभाजित होगा इसी तरह से आठ के विभाजन का नियम है यदि तीन मतलब दहाई दहाई और सेग्रा तीन अंकों से बनी संख्या अगर आठ से विभाजित हो तो आठ से विभाजित होगा तो हम लोग लास्ट के मादर तीन अंकों को भांग दे कर देख लेंगे कि यह आठ से विभाजित होता है या नहीं अगर विभाजित होगा तो ये पूरे संख्या आठ से विभाजित हो जाएगा अगर ये विभाजित नहीं होगा तो पूरी संख्या आठ से विभाजित नहीं होगा अगर इसे देखेंगे, बच गया आपको छे, चपन चार साथ, दो बार साथ, छे चोंसाथ, अठी अठी चोंसाथ, मतलब कि यह संख्या हमारा आठ से बिभाजित है तो दोस्तों अभी हमने दो से बिभाजित होने का नियम बताया, चार से बिभाजित होने का नियम बताया और हमने आठ से बिभाजित होने का नियम बताया इसी तरह से आगे जब हम बढ़े में तो हम लोग देखे में हमने छोड़ा हुआ था तीन से विभाजित होने का नियम कोई भी संख्या आखिर किस तरद से तीन से विभाजित है और इसका क्या नियम है दोस्तों सिंपल है कि कोई भी संख्या तीन से विभाजित तरदी होगा यदि इसके अंकों का योग तीन से विभाजित हो सिंपल है तीन से विभाजित होने का नियम है कि यदि दिये गए गए संख्या के अंकों का यूग तीन से बिभाजित हो यदि दिये गए संख्या के अंकों का यूग तीन से बिभाजित हो तो वह संख्या बिभाजित हो जैसे माल लिया तीन बार छे आठ नौ दे लिया और पूछ लिया कि यह तीन से प्रभाज़ित है या नहीं इसके लिए सब को हम लोग जूर देंगे जोर दीजिये, पाच तिन आठ, आठ छे चोदे, चोदे चोविस दो बाइस और बाइस नो एक तिस एक तिस तीन से विभाजित नहीं है, अर्था यह संजिया तीन से विभाजित नहीं होगा यह संजिया तीन से विभाजित नहीं होगा, यह तो होगया तीन से विभाजित होने का नहीं, इसी तरह हम लोग देखेंगे नो से विभाजित होने का नियम, जस्ट वही है, यदि दिये गए संजिया के अंकों का यह यहाँ पर नो से विभाजित होगा, तो वह संजिया भी नो से विभाजित होगा जैसे इसी को हम लोग पूछ सकते हैं 9 से बिभाजित है या नहीं सब को जोड़के यहां 9 से भाग दे तीन वाले में 3 से भाग देगे और 9 वाले में 9 से भाग देगे तो नौतिया शर्टा इस मतलब यह बिभाजित नहीं है तो अभी हमने दोस्तों दो से विभाजित होने का नियम देखा कि जिसके इकाई अंक पे जीरो हो, दो, चार, छे, आठ हो वह दो से विभाजित होगा चार से विभाजित होने का हमने नियम बताया कि अंकों से बनी संख्या अगर चार से विभाजित हो तो वह विभाजित होगा आठ अंकों में लाष्ट के तीन नमबर अगर आठ से विभाजित हो तो वह संख्या विभाजित होगा इसी तरह हमने तीन से विभाजित होने का नियम बताया कि अगर सारे अंकों का यूँ तीन से विभाजित हो रहा है तो वह संख्या विभाजित होगा आप टेस्ट कर सकते हैं अपने मन से लिखकर कोई भी संख्या इसी तरह हमने 69 से विभाजजद होने का नियम बताया दोस्तो आगे हम लोग चलते हैं कुछ और विभाजद होने का नियम आपको बताये हैं नमड सिस्टम में इसको जानना ज़्यरूरी है तब ही आपसे असानी से सवाग बन चाएए पांच से विभाजित होने का नियम कोई भी संख्या पांच से विभाजित वैसे होगा दोस्तों इसका सिंपल है कि कोई भी संख्या पांच से तभी विभाजित होगा अगर इकाई अंक पर या तो जीरो हो या पांच हो अगर इकाई अंक पर या तो 0 हो या 5 हो तो वैस संख्या 5 से बिभाजित होगा जैसे हमने कहा 5, 8, 9, 6, 5, 0 लाश्क में 0 है यह संख्या 5 से बिभाजित है आप अपने घर पे बिभाजित करके भाग दे करके देख सकते हैं अगर साथ आठ नौ पांच दो पांच दे दिया ते लाश्ट में पांच है तो यह संख्या जरूर पांच से विभाजित हैं आप घर पर इसे अब देख सकते हैं विभाजित करके ट्राइब कर सकते हैं दोस्तों अन्तिन एक बचा हुआ है उसे भी मैं आपको बताऊंगा एक ग्यारह से विभाजित होने का निया हम कैसे तै करें कोई भी संख्या एक ग्यारह से विभाजित है भी अध्वा नहीं है दोस्तों कोई भी संख्या एक ग्यारह से तंगी विभाजित होगा यदि बाई ओर से चलने पर सम अस्थानों का योग और बिशम अस्थानों का योग का अंतर जीरो हो या एक ग्यारह है फिर से समझें कि जब हम वाई ओर से चलेंगे तो उनके शम अस्थानों का योग मैनस बिशम अस्थानों का योग का अंतर क्या हो जीरो हो या फिर एक ग्यारह हो तो वह संख्या एक ग्यारह से बेवाजित होगा इसके एग्साम्पल में आप देख सकते हों आले की सम अस्थानों का योग का योग मैनस बिसम अस्थानों का योग सम अस्थानों का योग मैनस भी सम अस्थानों का योग इसकल तू या तू जीरो हो या भी 11 जैसे मान लिया कि हमने 1361052 हमने कहा कि यह 11 से विभाजित है या नहीं तो हम सिंपल के गारा बना शकते हैं इसम देखिए सम-स्थान क्या है यह एक दो तूसरा स्थान है 3-4 फिर सーム है पाँच छी स्थान है तो समसंक्या का यूँच तीं पलस एक पलस लाइफ हो जाये दोसरे असथान पर तीन चोथे अस्थान पर एक है और छठे अस्थान पर पाँच है आनि सम संख्या का योग मैनस विशम संख्या का योग विशम में एक है तीसरा पाचमा और साथमा मतलब एक हो जाएगा फिर छे हो जाएगा विशम अस्थान पर है छे के बाद देखिए जीरो हो जाए दा और फिर दो अरखावत समसंख्या का योग मैनस पिशम संख्या का योग क्या ओजिरो दो दीजिये, तीन एक चार पलस पाँच नो मैनस छे एक साथ दो नो अनिने नो मैनस नो जीरो तो यह संख्या 0 आगया मतलब कि यह संख्या 11 से बिभाजित होगा अब इसे भाख करके आप देख सकते हैं तो दोस्तों अभी हमने कुछ चीजों को बढ़ा जिसमें हमने आपको जो नंबर सिस्टम का बेसिक है उन बेसिक को समझाने का हमने प्रियास किया जिसमें हमने बताया कि आपके इवेल नंबर क्या है और नंबर क्या है प्राइम नंबर क्या है दो से किसी संख्या को कैसे आसानी से बिभाजित कर लेंगे चार से कैसे करेंगे आठ से कैसे करेंगे तीन से कैसे करेंगे पाँच से कैसे करेंगे नौ से कैसे करेंगे और कैसे है ग्यारह से करेंगे दोस्तों ये कुछ नियम था और अगले क्लाश में हम नमबर सिस्टम के सवाल को आसानी से बनाना सीखेंगे अगर आप चाहते हैं कि मैथ का एक भी सवाल घलत नहीं हो तो आप जरूर वन लाइन क्लास से जुरे उसको नमबर सिस्टम का अगला क्लास भी मिलेगा और आपको मैथ का शावाल आसानी से समझाते हुए बताऊंगा अगर आपने पूरी वीडियो देख लिया तो एक्जाम खोई भी हो जहां मैथ के प्रशनों पूछे जाते हैं आप से शहरूर मनेंगे दोस्तों अगर वीडियो पशनद आजाए तो आप लाइक कीजिए सेयर कीजिए और अपने दोस्तों को बताएए और सब्सक्राइब कीजिए अगर वीडियो पशनद नहीं आए तो आप इस लाइक भी कर सकते हैं hard work is going to success होता है आप जितना समयधारी के साथ दोस्तों मेहनत करेंगे सफलता है उतना ही नजदीग होगा कर्म अपने कर्म पे भरोशा रखे अपने इमंधारी पे भरोशा रखे विजय आपकी जरूर होगी जो बैक्ति कर्म नहीं करते हैं वही अलग-अलग फ्यू देते हैं कि हमारा रिजर्ट नहीं होता है दोस्तों मैंने खुद तीन-ती सब्जेक्ट में से आरफ किया है चाहे वो इंदी हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो बुद्धिसम हो मैंने अपने कर्म के द्वारा, मेहनत के द्वारा शफलता पाई और ये सफलता आप भी पाशकते हैं सर्त बस यही है कि आप में वो पानी की जुरून हो, पानी की ललक हो जिस दिन आपके अंदर पानी की वो आग लग गई, वो ललक आ गई आपके हाथ से एक्जाम कोई भी उरुक नहीं सकता है तो दोस्तों धन्यवाद फिर से नेक्स्ट क्लास में हम जल्दी ही मिलेंगे